मैं एक 25 साल की खुबसूरत औरत हूँ, मेरी शादी को अभी कुछ समय ही गुजरा था, शादी की रात से ही मैं रोज देखती थी कि मेरी सास मेरे दादा ससुर के पैर दबाती थी, और पैर दबाकर जब उनके कमरे में से बहार आती तो भीहोश हो जाती थी, मैंने बहुत बा अपने दादा जी के कमरे में चली गई, अभी मैं कमरे में ही गई थी कि दादा जी ने मेरी सास समझ कर मेरे सास जो किया, उससे मैं अंदर तक हिल गई, क्योंकि मैं यह सब कुछ काफी समय से देखते आ रही थी, लेकिन आज मेरी बरदाश की सीमा खतब हो गई थी, मुझे हमेशा से यही लगता था कि भगवान जाने मेरे दादा ससूर किस तरीके के इनसान है दिखने में तो वह बहुत सीधे साधे हैं लेकिन उनके अंदर हैवान चिपा हुआ है मेरी सास जब कुछ घंटे मेरे दादा ससूर के कमरे में गुजार कर बाहर आती तो उनका चहरा बिल बढ़ी रही थी कि वैं भी होश होकर जमीन पर जागिरी मेरी तो जान जैसे मेरे मूँ में आ गई थी वैं बहुत जोर जोर से चिलाने लगी मेरी आवाज सुन दे ही मेरे दादा ससुर भी कमरे के बाहर आ गए मेरी सास को उनके कमरे में लिटाया गया और मेरे दादा ससुर ने ही डॉक्टर को बुलाया डॉक्टर ने आते ही मेरी सास को चेक किया और उन्हें कुछ इंजेक्शन लगाए और हम सब को बताया कि उनकी मांसिक और साररिक हालत ठीक नहीं है वे डिप्रेशन से है इसलिए वे बिहोश हो गई थी मैंने तो बहुत ही हैलत भरी नजरे उसे नजरे चुराने लगे मुझे तो जैसे उनसे घिन आने लगी थी मैंने अपनी सास की बहुत अच्छे से सेवा की और कि उस दिनों में वे बिलकुल ठीक हो गई उनके ठीक होने पर एक दिन बातों ही बातों में मैंने उनसे पूछा कि आखिर दादा जी आपको कमरे में क्य पहाई देने लगती थी मेरी सास ने मुझे गुसे में चुप रहने के लिए कहा और कहने लगी कि हम दोनों के बीच में तुमक बोलो मुझे उन पर भी बहुत गुसा आया था मैं चुप चाप उनके कमरे से बाहर निकल गई मेरे दादा ससुर भी अजीवी थे एक तरफ त सुननी से अपना मुझ चुपा कर दादा ससुर के कमरे में गई मुझे जानना था कि आकिर हर रोज रात को वे मेरी सास को क्यों अपने कमरे में बुलाते हैं उस रात उन्होंने मेरी सास समझ कर मेरे सास जो भी किया उसको शब्दों में बया करना मुश्किल है मेरे दादा स ससूर गाओं के मुख्या थे गाओं का हर इंसान उनकी बहुत इज़त करता था सब उन्हें पसंद भी बहुत करते थे और उनको हमेशा मुख्या जी कहकर ही बुलाते थे गाओं में अगर कभी भी कुछ होता था तो हर किसी को इंसाफ की उमीद मेरे दादा ससूर से ही रहती गाउं के लिए लोग उनको लेकर हमेशा खुश रहते थे मेरी ससूर जी इकलोते बेटे थे उनके मैं भी अपने दादा ससूर की बहुत इज़त करती थी इस घर में लेकिन सब लोग मुझसे बहुत जादा प्यार करते थे लेकिन जैसे ही मेरे ससुर जी की मृत्ती हुई, हमारे उपर तो जैसे कियामत आ गई, अपनी बेटे के नगम में मेरी दादी सास भी चल बसी, मेरे दादा ससुर अकेले रह गए थे, मेरी सास का भी लो रोकर बहुत बुरा हाल हो गया था, उस दोरान कभी मैं अपनी सास को सम तो कभी अपने दादा ससुर को मेरी सास ने दीरे अपने आपको समाला और घर की सारी जिम्मेदारी निभाई और मेरे दादा ससुर के उपर आ गई ससुर जब भी काओं के किसी भी काम से वापस आते तो मेरे पास बैठ कर मेरे ससुर जी की किस से सुनाया करते थे मेरी सास हमे करते थे बात ये है कि मेरे सास दादा ससूर अपने ससूर दोस्त के बेटी को लेकर आना चाहते थे लेकिन मेरे ससूर जी मेरी सास से ही शादी करना चाहते थे और अंत में मेरे दादा ससूर को उनके आगे जुकना पड़ा इसलिए वे मेरी सास को पसंद नहीं करते थे सालों गुजर जाने के बाद भी मेरी सास के लिए मेरी दादा ससूर का मन साफ नहीं था जब भी उनकी नजर मेरी सास पर परती थी तो वे उनको नजर अंदास किया करते थे लेकिन एक समय पर मेरे दादा ससूर की तब बहुत ज़ादा खराब हो गई वे दवाई तक नहीं खाते थे वे इतनी चिर्चिडा हो गए थे लेकिन उन्हें समय मेरी सास ही थी जिन्होंने उनकी डांट सुनने के बावजुद उनको दवाई खिलाई और अपने हाथों से खाना खिलाया करती थी मेरे दादा ससूर तो उस समय मेरी सास को सिर्ग उस्से में घूरते ही रहते थे लेकिन मेरी सास ने अपना पूरा फर्ज निभाया था सब कुछ देखकर मेरे दादा ससूर का वहवार मेरी सास के लिए बदनने लगा था अब तो हाल यह था कि मेरे दादा ससुर अपने हर काम के लिए मेरी सास को ही रहते थे चाहे वे दवाई खिलाना हो या पैट दबाना मेरी सास अब हर रात मेरे दादा ससुर के कमरे में जाने लगी थी कुछ घंटे रुक कर वे वापस अपने कमरे में आ जाती थी लेकिन ना जाने क्यों वे जब भी जादा ससुर के कमरे में गई थी उनके चेहरे पर एक अजीब चाही हावा होता था जैसे किसी गहरी सोच में हो मैं जब भी पूस्ती कि क्या बात है तो मुझे हमेशा कहती थी कि कुछ नहीं जादातर समय उनकी आफ़ी नम रहती थी उनसे इस तरीके का भेवार मेरे मन में उनके और दादा ससुर के लिए कुछ अलगी सोच बना रहा था आखिर वे उनके कमरे में ऐसा क्या कहते या क्या करते थे जिससे वे बाहर आकर बहुत ही गुमसुम सी रहने लग जाती थी जब से मेरी ससुर जी की मौत हुई तब चे शायद ही मैंने अपनी सास को कभी हसते हुए देखा होगा वे हमेशा अधास और दुखी रहती थी मेरे दादा ससुर मुझे तो हमेशा सिर्फ दवाईया के बारे में ही बात करते थे लेकिन जैसे जैसे दिन गजड़ते गए मेरे दादा ससुर अपने एक है काम के लिए मेरी सास के इनिल बर होगा जब कि घर में नौकर थे नहीं तो कम से कम दो तीन घंटे बाद ही बाहर आई थी यह सब बहुत अजीब था मेरे पती तो विदेश में रहते थे और जब से मेरे ससूर हम सब छोड़ कर गए थे तब से मेरी सास मेरे साथ मेरे कमरे में ही सोती थी मेरे दादा ससूर मेरी सास को बहुत एहमियत देने लगी थे पर पता नहीं मेरी सास हमेशा क्यों डरी सहमी सी रहती थी जो दादा ससूर मेरी सास को पसंद तक नहीं किया करते थे आज उन्होंने अचानक उन्हें गाओं की ओरतों का मुख्या बना दिया था जो ओरतों की परिशानियों को सुनकर उनके सा से बहुत खुश्टी की चलो मेरी सास को उनका हक तो मिला समय यूही गुजरता रहा था मेरे दादा ससूर अभी मेरी सास को रात को कमरे में बुलाया करते थे एक रात में सो रही थी कि अचानक किसी की सिस्कियां से मेरी नीन खुली जब आख खुली तो देखा मेरी सास रो तो थी नहीं जरूर कि मैं अपने दादा ससूर के दोगले भैवार को लेकर बहुत परिशान थी मैंने अपनी सास से रोने की वज़ा पूची तो उन्होंने आज भी मुझे यही कहा कि कोई बात नहीं है तुम सोजाओ अगले दिन मेरे दादा ससूर के दोस्त के बेटे हमारे गर आये ते वे वुण वद्वा रहते थे उन्होंने मेरे ससूर के बारे में सुना था तो इसलिए वे मिलने आये मेरी सास की शादी बहुत कमर ऑमर में हो गई ती जिसकी वज़े से मेरी सास की उम्र बहुत जादा नहीं थी जब वोगता हो गई मेरे दादा ससूर के दोस्स के बेटे ने मुझे इन कुस दिनों में बहुत प्यार दिया था वे मुझे पनी बेटी ही मानते थे पर मैंने एक बात को महसूज किया था वे बार बार मेरी सास को देख रही होते थे और मेरी सास उनसे नजरे चुरा रही होती थी लेकिन जब से मेरे दादा जी के दोस्त के बेटे घर पर आयते वे बहुत खुश थे इन तीन दिनों मेरे दादा जी ने मेरी सास को अपने कमरे में भी नहीं बुलाया था एक दिन काफी समय हो गया था मेरी सास कमरे में नहीं आई थी उनको ढूंटे हुए मैं बाहर गई वहाँ मैंने जो देखा उससे मेरे होश उड़ गए वहाँ पर मेरी सास और मेरे दादा जी के दोस्त के बेटे कुछ बात कर रहे थे मेरी सास उन्हें कह रही थी कि तुमने अब तक शादी क्यों नहीं की इस पर उन्होंने कहा क्योंकि मैं तुमसे हमेशा सच्चा प्यार किया था और हमेशा करूँगा वह है तो तुमारे पती की तुमारे लिए इस कदर दिवानगी को इस कदर दिवानगी को देखकर मैं पीछे हो गया था मैं कभी भी तुम दोनों के बीच में आना ही नहीं चाहता था और ना ही मैं कोशिश की मैं हमेशा तुम्हें खुश देखना चाहता था इसलिए जब तुम दोनों अभी तै हो गए ओ तो मैं हमेशा के लिए विदेश चला गया क्योंकि मैं तुम दोनों को खुश तो देखनाि चाथा था लेकिन तुम दोनों की शादी होते हुए नहीं देख सकता था जब मुझे उसकी मौत के बारे में पता चला तो मुझे बहुत दुख हुआ आखिर था तो वह मेरे दोस जैसा ही मैं जानता हूँ कि मैं काफी समय बाद आया लेकिन मेरी भी तबित वहां काफी खराब चल रही थी हमेशा रह रहे कर तुम्हारे दर्द का खयाल आता था कि तुम कैसे रह रही होगी उसके बिना मैं यहां सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे लिए आया हूँ मैं आज भी तुमसे उतना ही प्यार करता हूँ जितना पहले किया करता था अगर तुम हाँ कहो तो मैं एक बार अंकल से बात करता हूँ मेरी सास कहने लगी कि भगवान के लिए तुम यहां सब कभी मत करना वैसे ही उन्होंने पूरी जिंदगी मुझ पर शक किया है क्योंकि मैं सहर से हूँ मैं कभी गाउं में बसी नहीं पाऊंगी लेकिन वह तो मैं अपने पती के सारे पूरी जिंदगी गाउं में गुजार दी और अपनी हर एक जिम्मेदारी निभाई मेरे ससूर का नाम शुरेश था मेरी सास कहने लगी कि अब वै दौर नहीं रहा अब तो मेरे बेटे की भी शादी हो चुकी है मैं अब हमेशा सुरेश की विद्वाई ही होकर गुजारना चाहती हूँ तुम यहां से वापिस चले जाओ और कभी दुबारा वापिस मताना और वै वहां से रोते हुए चले गए मैं यह सब कुछ वहीं खड़ी चुक्चा देख रही थी मुझे यह तो समझ आया था कि इन तीनों के बीच उनकी जवानी में कुछ तो था यह अंकल भी उससे बहुत प्याय करते थे जैसे मेरी ससूर किया करते थे लेकिन पूरी कहानी क्या थी है मुझे नहीं पता खेर वै भी वहां से चले गए मेरी सास मेरे दादा ससूर के कमरे में थी आज मेरे सर में भी सुभा से बहुत ज़ादा दर्द हो रहा था तो मैंने सोचा कि उनसे दवाई ले लेती हूँ जैसे ही मैंने अपने दादा ससूर का कमरा खोला सामने जो मैंने देखा उससे मेरे होश उड़ गए मेरे दादा ससूर मेरी सास को कह रही थे कि मैं तुम्हें जो कुछ भी कहा है बै तुम्हें करना पड़ेगा अगर तुमने नहीं किया तो मैं तुम्हें घर से बिक बहार निकाल दूँगा, मेरी सास रोते हुए उनके आगे हाथ जोड रही थी और कह रही थी कि भगवान के लिए आप सब यह मत करिये, मैं विद्वा हूँ, मुझे यह सब नहीं होगा, मैं इतना ही सुनाता कि मैं उल्टे पाऊं कमरे में बहार आगे, आज मेरे दादा जी मेरी नजरों में बिलकुल गिर चुके थे, उनका दोगला वहवार तो मुझे हमेशा से दिखता ही था, लेकिन आज मुझे ना जाने क्यूं उस पे यकीन सा होने लगा था, उन दोनों ने मुझे नहीं देखा था, बाहर बैठ कर मैं अपनी सास का इंतजार करने लगी, जब वह बाहर आई, तो अपने आसू पोस्ते हुए आई थी, मैंने उनके रोने की वज़ा पूछी, तो उन्होंने कहा कि कुछ नहीं बेटा, बस तुम इतना समझ लो कि मेरी किसमत ही ऐसी है, कहकर वह अपने कमरे में चली गई, मैं यह सब कुछ बैठे-बैठे सोची रही थी, कि मेरे शक को यकीन में मेरे घर की नौकरानी ने बदल दिया, वह कहने लगी, कि दादाजी जैसे दिखते हैं, वह वैसे बिलकुल नहीं है, हमेशा सही, उनका मिजाज बहुत रंगीन रहा है, उनकी जवानी में तो उनके बहुत सारी ओरतो उसे रिष्टे रहा करते थे, और बहारगाओं के लोगों के वीच में वैं सरीर बन घुमते हैं, भगवानी बचाए इस तरीके के लोगों से, मैंने उससे पूचा कि तुम यह सब कैसे जानती हो, और तुम यह सब क्यों बोल रही हो, तो वैं कहने लगी, दीदी मुझे प महसूस होने लगी थी, फिर एक दिन मेरी सास ने भी मुझे दबे लफजों में कहा था, कि दादा जी से थोड़ा दूर ही रहा करो, उनकी इस बात का मतलब मैं बखो भी समझ गई थी, यह यूँ ही गिजर रहे थे, कहते हैं ना, कि जब आप किसी के बारे में अच्छा बढ़ा दादा जी के बारे में मेरे मन में ऐसे ऐसे खयाल अब आने लगे थे, कि उनकी हर हरकत पर मुझे उन पर शिर्फ शक ही होता था, एक ऐसा ही दिन जब दादा जी बाहर भीचे में किसी से बात कर रहे थे वे कह रहे थे, कि जब किसी की शादी होगी मैं तब एक दिन दादा जी मेरे कमरे में आए और मुझे कहने लगे कि तुम इत्ती पड़ी-लिकी हो क्यों घर के कमरे में अपनी सास के साथ हमेशा बंद रहती हो मैं चाहता हूँ कि मेरी गाड़ी तुम समालो मैं तुम्हें घर का चूला चौका करते हुए नहीं देखना चाहता तुम्हारा पती भी तो बाहर रहता है जब वहाँ से आएगा तो तुम्हें यह सब करते हुए देखकर उसे कितना बुरा लगेगा कितनी पड़ी लिखी होने के बावजुद तुम किचन में घुसी रहती हो कल मेरे ड्राइवर के साथ जाकर कॉलिज में अपना एड्मिशन कराना और आगे की पढ़ाई को पूरा करो और आपसे अपना कमरा भी अलग करो मैं तुम्हारा कमरा सेट कर देता हूँ हमारे घर में कितने कमरे हैं तुम क्यूं उसके साथ ये कमरे में लहना चाहती हो मैं दादा जी की बाते चुप-चप सुन रही थी मैं अपने मन में सोच रही थी कि हाँ मैं अपनी तरफ से अलग हो जाओ ताकि आपको खुली छूट मिल जाए अपनी गंदी हरकतों को करने के लिए खैर मैं खुलकर तो नहीं बोल सकती थी तो मैं बहुत ही दबे लफजों में उनसे कहा कि दादा जी मेरे को अकेले कमरे में डर लगता है इसलिए मैं मम्मी के साथ ही सोना चाहती हूँ मैं अकेले नहीं सो सकती लेकिन उन्होंने एक ना सुझे और नोकर को कहकर मेरा कमरा बजलवा दिया साथ भी मेरे अलग सोने पर बहुत परिचान थी पर वेह भी कुछ नहीं कह सकती थी मैंने तो सोच लिया था कि जब सब सो जाएंगे तो मैं अपनी सास के पास जाकर ही सोऊंगी सबके सोने के बाद मैं अपनी सास के कमरे में जैसे ही जाने लगी तो मैं हरान रह गई मेरी सास का कमरा अंदर से बंध था मैंने दीरे-दीरे अपनी सास को आवाज भी लगाई थी पर उन्होंने दर्वाजा नहीं खोला मुझे सब कुछ बहुत अजीब लग रहा था क्योंकि आज से पहले मैंने कभी भी अपनी सास को दर्वाजा बंद करके हुए सोते नहीं देखा था मैं बापस अपने कमरे में चली गई सुबह उठकर जैसे ही नीचे आई मैंने अपने दादा ससूर को मेरी सास के कमरे से बहाँ निकलते वह दिखा, वहाँ से निकल कर अपने कमरे में चले गए, तो क्या इसका मतलब है मैं के कमरे में थे उन्होंने इसलिए मुझे अलग किया था उनसे मेरे सामने तो जैसे पूरा घर घूमने लगा था सर चकरा गया था मेरा खुछ समझ नहीं आ रहा था क्या की यह सब क्या चल रहा है मैंने अब सोच लिया था कि मुझे यह सब कुछ जानना ही है कि आखिर यह सब क्या हो रहा है इस घर में मैं अपनी सास के पास एक दूद का गिलास दे कर गई उस गिलास में मैंने नीन की दव कि आप कितने कमजोर हो गए अपने खाने पीने का बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखती यहीं सब बोलते हो मैंने उन्हें दूर का गिलाज भी दिया और वो पीते ही सो गई मेरी सास के अलमारीच से उठके कपड़े निकाल कर मैंने पहने और दादा जी के कमरे में जाने के जैसे ही मैंने उन्हें दूर का गिलाज दिया फिर दादा ससूर मुझे कहने लगे कि देखो मैंने तुम्हें बहुत समझ दिया अब तुम्हें मेरी बात माननी ही होगी यहां आओ मेरे पास बैटो आकर मेरी तो जैसे हाथ पर फूने लगे थे जैसे ही मैं डरी तो उससे ह दादा ससुर कह रहे थे कि मुझे तुमसे यह उमीन नहीं थी, मैं अपना सर जुकाए नीचे चुपचा बैटी हुई थी, मुझे कह रहे थे कि मुझे तुमसे यह उमीन नहीं थी, अब मैं आपको बताती हैं कि मेरे दादा ससुर ने मुझे क्या कहा था, उन्होंने मुझे म बुरा भी नहीं कि तुम्हारे बारे में ना सोचूं आखिर तुम मेरी बेटे की बीवी हो और मेरी बेटी जैसी ही हो मैं जानता हूं कि शुरू में मैंने तुम पर कभी भरोसा नहीं किया लेकिन आज अगर मेरी बेटी होती तो वैं तुम्हारे जैसी ही होती इसलिए मैं त कि तुम सब को छोड़ो और दूसरी शादी कर लो मेरी चिंता क्यू करती हो मैं तो पहले भी तुम्हें समझा चुका हूँ कि मैं या लहलूंगा आगे मेरे दादा ससोर ने कहा कि मैं जानता हूं कि तुम पहले भी मुझे बहुत बार कह चुकी हो कि तुम दूसरे देश नहीं जाना चाहती लेकिन बेटा तुम मुझे शादी करके दूसरे देश चली जाओगी और वहाँ अच्छे से अपचे जिंदगी गुजारोगी तो मुझे बहुत खुशी होगी मैं तो अपनी जिंदगी के लिए हूँ अब तुम्हारी बारी है तुम कब तक मेरे बेटे की विद्वा बनके रहोगी है बात मेरे दादा ससुर ने उसी दिन मुझे कही थी जब मैं यह सब चुपचाप काफी देर तक सुनती रही दादा ससुर भी बहुत जोर से चिलाएते मेरे उपर पूरी हवेली में उनकी आवास गुजने लगी थी मैंने अपने दादा ससुर अपनी सास दोनों से ही माफी मांगी कि मुझे माफ कर दीजिए मैं आप लोगों के बारे में बहुत गलत सोचा मुझे यह सम कभी नहीं सोचना चाहिए था कुछ समय बाद मैं भी अपनी सास को बहुत समझा रहा कि वे उन अंकल से शादी कर ले वे मान गए और शादी करने के बाद वे दूसरे देश उनके साथ चली गए कुछ समय बाद मेरे दादा ससुर ने मेरे पती को भी कहा कि वे मुझे यहां से ले जाए वे जल चल अपने जिम्मेदारियों से मुक्त हो जाना चाहते थे मैं भी अपने पती के साथ विदेश चली गए हमने जादा ससुर को हमारे साथ चलने को कहा था पर वे अपने पर वे अपने आकरी समय में गाउं में ही रहना चाहते थे उनकी बात को मानते हुए हमने गाउं में ही कुछ नौगर उनके पास रख दिये जो उनका हमेशा ध्यान डखते थे और हमें उनके बारे में और उनकी तबित के बारे में हमेशा बताते रहते थे पिर दादा ससूर बहुत अच्छे इंचानते, मैंने ही उनके बारे में गला सोचा था, कई बार हमें जो दिखता है वह सच नहीं होता, इसलिए आखो देखा हमेशा सच हो, यह जरूरी नहीं, पूरी सच्चाई, जाने बिना कभी किसी के बाद पर भी अपनी पत्रकिया नही देनी चाहिए, यह मैंने आज सीख लिया था, यह हम मनुश्य का वहवारी तो है, कि अगर हम किसी के बारे में बड़ा सोचेंगे, तो हमें उसमें सिर्फ और सिर्फ बुराईयां ही दिखती हैं, और अगर किसी के बारे में अच्छा सोचेंगे, तो सिर्फ अच्छा ही है, नहीं बाद